अस्सलाम अलेकुम आज मैं आप लोगों के साथ स्पाइसी ड्राइ चिकन की एक बहुती डेलीशियस रेसिपी शेर कर रही हूँ यह खासकर बैशलर्स और बिगिनर्स के लिए हैं तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं स्पाइसी ड्राइ चिकन बहुत ही बेसिक इंग्रिडियन्स से बनती है लेकिन काफी तेस्टी भी होती है तो सबसे पहले हम दो टेबल स्पून तेल गरम कर लेते हैं तेल गरम हो चुका है हम इसमें आधाटी स्पून काली मिर्च आधाटी स्पून जीरा चार लों तीन इलाइची और चार छोड़े चोड़े दालचीनी के पीसस दाल देते हैं इसे एक दस से पंदरा सकेंद तक सौटे कर लें नेक्स्ट हम इसमें डालेंगे दो मीडियम सैज की बारीग कटेवी प्यास इसका कलर गोड़न-ब्राउन होने तक इसे अच्छे से भून लें प्यास हमारी गोल्डेन ब्राउन हो चुकी है हम इसमें चार बारी कटेवे हरीमिर दल देते हैं प्लेम को हाई पे रखके इसे भून लें इसे एक तीस सकेंड के लिए भूनने के बाद हम इसमें दो टीस्पून अधरक लहसुन का पेस्ट दल देते हैं चिकन की कोई भी रेसिपी बनाने से पहले आप बात याद कुछे लें चीकन हमेशा फ्रेश होना चाहिए और छाफी अदरक लहसुन का पेस्ट भी फ्रेश होना चाहिए जितनी भी अच्छी बनाने के ट्राय करें वो उतने टेस्टी नहीं बनेगी नेक्स हम इसमें 1.5 ती स्पुन हल्दी दाल देते हैं इसे भी मिक्स कर लें हल्दी को अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें 1.5 kg चिकन दाल देते हैं इस रेसिपी में हमें चिकन को बहुत अच्छे से भूना होगा तब यह टेस्टी बनेगे चिकन को मैंने तीन से चार मिनिट के लिए हाई फ्लेम पे अच्छे से भून लिया है अब हम इसमें दो बड़े साइस के बारी कटे हुए तमाटर दाल देते हैं तमाटर दालने के बाद फिर से इसे अच्छे से भून लें तमाटर सॉफ्ट होने तक इसे ऐसे ही भूनते रहें फ्लेम को हाई पे रखें तमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं और चिकन भी मैंने अच्छे से तमाटर के साथ भून लिया है अब हम एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल देते हैं एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर इससे बहुत अच्छा कलर आएगा आप स्पाइसर्स यानल लाल मिर्च का क्वांटिटी कम भी कर सकते हैं अगर आपको ज्यादा स्पाइसी नहीं चाहिए तो लेकिन कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर में तीकापन बहुत ही ज्यादा कम होता है नेक्स चामीज में डालेंगे धनिया पाउडर एक टीस्पून आधा टीस्पून जीरा पाउडर और आधा टीस्पून गराम मसाला पाउडर चार लाल सूखी मिर्च क्योंकि ये spicy chicken है इसमें ये सब चीज़ जरूरी है हाई flame पे इसे भी भून लेते हैं देखिये chicken का कितना अच्छा color आया है अभी से अब मैं flame को थोड़ी देर के लिए बंद कर देते हैं और बंद करने के बाद हम इसमें दहीं दालेंगे हम इसमें दो टेबल स्पून दहीं दालेंगे दहीं को अच्छे से फेंट के दालिए अगर आप गरम ग्रेवी में दहीं दाल देंगे तो दहीं फट भी सकता है इसलिए मैंने flame को बंद कर दिया था इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम flame स्विच आण करने हैं अब flame को हाई पर रखके इसे भून लें दहीं की एक स्मेल आती है उसमेल जाने तक इसे ऐसे ही भूनते रहिए देखिए इसका बहुत अच्छा कलर आ गया है आखिर में हम इसमें थोड़े से बारी कटेवे धनिया के पते दाल देते हैं इसे भी मिक्स कर लें भूनते वक्ते चिकन हमारा 50-60% गल चुका था फिर भी मैं अब थोड़ी देर इसे low flame पे रख देती हूं ताके 100% तक अच्छे से गल जाए इसमें पानी दालने के जरूरत नहीं है क्योंके इसमें अल्रोड़ी धाइं का पानी है और जो हमने टमाटर दाले थे उसका पानी भी अच्छे से निकलेगा उसी में चिकन गल जाएगा वैसे भी ड्राइ चिकन है आखिर में हमें इसे सुखाना ही होगा इसमें लिट बन कबें चिकन गल चुका है फ्लेम को हाई पे रख के हम अभी मसालां को सुखा लेते हैं क्योंके यह ड्राइ चिकन है ग्रेवी अच्छे से ड्राइ होने था किसे ऐसे ही हाई फ्लेम पे भूनते रही है इसमें नमद भी चेक कर लें और पोन असा मैं निम्बू का जूस भी डाल देती है टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा ग्रेवी हमारे अच्छे से ड्राइ हो रही है ग्रेवी किस तरह से चिपक रही है इसका मतलब यह है कि ग्रेवी कंप्लेटली ड्राइ हो चुकी है जब आप इसे रोटी के सब खाएंगे तो हर पीस में आपको बहुत ही ज्यादा मजा आएगा किस तरह से यह फिक्स हो गई है एक कोटिंग की तरह बन गई है अब हम फ्लेम बन कर देते हैं हमारी स्पाइसी ड्राइ चिकन की रेसिपी अब तयार है कॉमेंट्स में जरूर बताएं आपको मेरी आज की मज़ेदार रेसिपी कैसी लगी अगर आपको मेरी रेसिपी वसन आई तो प्लीज मेरे चैनल को किट फेम को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकान भी प्रेस कर दें लाइक करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेर भी करें अस्सलाम अलेकुम